मित्रों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह एक मिसन है फिनिस प्लेइंगे क्रेशन विद दा इसकेप रूम टैग वन टाइम और यह वाव मोड का मिसन है इसको बहुत सारे लोग सोचते होंगे या फिर बहुत सारे लोगों को लगता होगा कि बहुत जादा कठीन है लेकिन आज अगर ये वीडियो आपने देख लिया तो एक चुटकी में आपको एक ही गेम प्ले में बस ये मिसन आपका कम्पलीट हो जाएगा क्योंकि मित्रो हम ऐसी आपको चीजे ही बता देंगे कि एकदम चुटकीयों में आप ये मिसन कम्पलीट कर सकते हैं कभी भी तो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ वाव सेक्शन में आजाना है और यहाँ सर्च वार आपको दिख रहोगा इसमें आपको सर्च करना है इसकेप जैसा कि आप देख सकते हैं जैसी स्पेलिंग हम यहाँ पर फ्ल कर रहे हैं वैसा ही आपको लिख के सर्च कर देना है तो हम यहाँ पर लिख चुके हैं और यहाँ पर search पर क्लिक करते हैं जैसे ही तीन मैप हमारे सामने आ जाते हैं अब यहाँ पर पहले वाले मैप से तो कोई मतलब नहीं हैं को यहाँ पर last में दो मैप same same दिख रहे होंगे आपको लेकिन एक में देखिए ध्यान से तो hard लिखा है मतलब कि hard mode और एक है आपका simple वाला मतलब कि easy है थोड़ा और इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है आपको सिर्फ बीच वाले पे click कर देना जिसमें कुछ भी नहीं लिखा है simple वाले पे मतलब कि कट्टा मिलेगा है तो मित्रो इस कट्टे को जरूर ध्यान से ले लेना ये आपके आगे चलके बहुत काम आएगा और यहाँ पर right side में आप जैसे ही जाएंगे तो सामने आपको arrow देखेगा आपको उसी प्रकार चले जाना है और यहाँ पर देखे एक आपको दरवाजा मिलेगा इसमें नहीं जाना है आगे वाले दरवाजे में जाना है हाला कि पीछे वाले दरवाजे में भी मिसन है वहाँ पर भी जाना है लेकिन यहाँ पर कट्टिन मिसन है और उसके बाद हम वहाँ पर जाएंगी वो भी मिसन पूरे करेंगे और यहाँ देखें यहाँ पर अभी इसके गोली नहीं लग रही है और मिसनी हमारा यही है कि इसी परकार की गुड़े हमको पाच लेंगे पूरे मैप भर में तो डोंडोंड के हमको मार रहा है लेकिन फिलाल हमको यहां अंदर जाना और यहां लास्ट वाले सरकल के अंदर घुस जाना यह इस वाले में और यहां देखिए आप जान कैसे सकते हैं कि बीच में जा रहे हैं यह जो बंदूख है इसको थोड़ा साइड में रखेंगे तो समझ लिए आप बीच में चल रहे हैं आप हमको देखिए थोड़ा सा एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि कैसे हम जा रहे हैं और एक देखिए एक ही बार में हम ये मिसन पूरा कर लेते हैं और सामने देखे गुड़ा रखा हुआ है उसी को हमको बस फोड़ना है और यहां देखी हमने जंप किया है तभी हम इस पर आपाएं नहीं तो उसमें हम पक्का चले ही जाते रेट वाले में तो भाई यहां गुड़े को फोड़ दिया हम उस वाले सरकल से निकल के यहां तीन तेना उसके बीच वाले सरकल में गुड़ गए से वाई तो आप याद रखेगा एकदम अराम से सरकल से बाहर निकलीगा दूसरे सरकल में मत गुड़ेगा और यहां पर हम चलते हैं पूरा बायक मनलब कि वापाग चलते हैं जहां से हम अभी आए हैं और यहाँ पर आके हमको नीचे कूद जाना है नीचे कूदने के बाद दिखे एक दरवाजा हमको मिलेगा बाकी सब तो बंद है लेकिन हमको एक दरवाजा ओपन मिलेगा उसी में हमको गुस जाना है अब यह सब कर क्यों रहे हैं हम यहाँ पर गुस रही इस उस पर किलिक करते ही देखें, यहां पर कुछ चेंज हो जाएगा, मतलब कि आपका काम हो चुका है, वहां पर गुड़ा अनलॉक हो चुका है, तो हम फिर से जाते हैं सीधा वहीं पर और वहां पर हमको गुड़ा अनलॉक मिलेगा, तो चलो सीधा सीड़ी पर चड़ते हैं, और हाँ एक बात आपको याद में रखना है, यहाँ पर दिखिए उसी वाले दरवाजे में घुसना है, जहाँ पर अभी हम घुसे थे, दूसरे में घुस जाओगे तो भाही मिलेगा नहीं वह गुड़ा, और एक बात और याद रखना है, बीच बीच में आपको देखे, M.O एक अठा करते रहना है, क्योंकि M.O. बहुत जादा काम आएंगी, अभी आपको बताएंगे कहां पर, तो देखे, हम यहाँ पर टोटल तीन, दो गुड़े तो फिनिस कर चुके हैं, अभी हमारे तीन गुड़े बाकी हैं, तो पहले M.O. एक अठा कर लेते हैं, और यहाँ अभी चलना है, सीधा हमको जिस बीच में जो मोहरा मतलब की दरवाजा पड़ा था, उसी के अंदर जाना है, और यहाँ पर इसको फोड़ लेना है, क्योंकि निसान लगाना है कि इसमें हम आ चुके हैं, और मिसन पूरा कर चुके हैं, तो यहाँ पर आप पता चल जाएगा और अगर आपको कहीं पर भी नहीं मिल रहा है, तो अभी हम बताते हैं, हमको कहां पर मिला भाई, बहुत ही अजीब जगा पर रखा वा था, लेकिन फिलहाल तो हम बहुत जादा मेहनत करते हैं, और हमको गुड़ा नहीं मिलता है वह वाला, तो हम बाइक जाते हैं, फिर से मतलब गुड़ा हमने फोड़े हैं कुछ बहुत तो यहाँ पर देखे यहाँ पर आपको एक गोली का निसान मिल जाएगा इस पर आपको बस एमो मार देना और यह तूट जाएगा जैसे ही तूटेगा और आपके सामने गुड़ा रखा हुआ इस पर एक एमो मार देना है मतलब गोली चला देनी और यह भी फिनिस हो जाएगा दो में फिनिस हुआ चले कोई ना फिनिस तो हुआ और अभी हमको ज़रूरत है सिर्फ और सिर्फ दो गुड़ा की और यहाँ पर हम अभी चलेंगे राइट साइड में जो एक हमको दरवाजा दिख रहा है राइट सेड में भी एक दरवाजा है उसमें चलेंगे और यहाँ पर देखे हमको कुरसी और बहुत सारी चीज़े मेज टेबल सब मिलेंगे और यहाँ पर भी हमको डूनना पड़ेगा कहीं न कहीं तो गुड़ा वो जरूर रखाओगा कुरसी पर कुरसी के नीचे और यहाँ पर हलमारी पर टेवल पर कहीं न कहीं आपको जरूर मिल जाएगा तो हमको देखे यह देखे कहां पर मिला है और ये तो एक ही गोली में चल बसे मतलब जितना छोटा गुड़ा उतनी कम एमो और अभी हमारा नमबर आता है वहीं पर चलते हैं जहां पर अभी हम डोंड रहते हैं और परेसान हो गए थे हमको गुड़ा मिला नहीं था सीधा चलते हैं हम उसी दरवाजे के अंदर और अभी देखना कैसे हम उसको डूंडते हैं तो यार ये वाला दरवाजा तो है नहीं आगे वाला है तो आप भी भटग मत जाएगा उसी दरवाजे में जाएगा भाई साब यहाँ पर टाइमिंग भी चल रही है आपको याद रखना है लेकिन टाइमिंग बहुत मिलते हैं देखने की जरूर नहीं पड़ती है अभी 18 मिनट है हमारे पास और हमारा ये मिसन लगबग पूरा ही हो गया है लास्ट गुड़ा बचा हुआ है ढूनने के पढ़ने वाले है तो अभी देखिए किस में पढ़ेगी ये देखो भाई टहल रहे हैं घूम रहे हैं पार्क समझ के बैठे हुए हैं इनको सबको हमको फिनिस करना है तो जल्दी जल्दी हम इनको फिनिस कर देते हैं और इसी में एमो की जरूरत पढ़ने वाली थी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो भाई लाइक जरूर कर दीजीगा बड़ी मेहनद से हम ये वीडियो बनाएं भाई मिसन बड़ी मुश्किल से इसको हमने पूरा किया है तो जैसे कि हम इसे वाले दराज के अंदर आ गए हेलिकाप्टर के पास आए जैसे हमारा द कैसी लगी समझ में आई या फिन नहीं आई बाकी हम यहां पर मिसन सेक्षन में चलते हैं और वाव वाले मिसन सेक्षन में चलते हैं और यहां पर आप सबसे उपर देख सकते हैं कि हमारा ये मिसन जो है कंप्लीट हो चुका है बाकी आपको और मिसन कंप्लीट करने तो हमार बाबाई टेक केर एंड रादे रादे